वीडियो डिस्क्लेमर इस वीडियो इस ओनली फॉर एंटर्टेन्मेंट परपर्स तो प्लीज डॉन्ट टेक सेरियसली लो गैज मेरा नाम है मानव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल आर्सी मैस अपने गैज आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक कमाल के अगर आपको यह मैस अपने पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजेगा और चैनल के नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा थैंक्यू तो गाइस आगे की बात हम वीडियो खतम होने के बात करते हैं तो चलिए इस कमाल के मैस अप पर चैनल के बाते लेकिन तीन वार्शेप उसाघर में पहुंच चुकी है और जो भी है उदर वो जाकर पहुंची हुए और भाई सब्सक्राइब बड़ी चीज होती है अब पता है पकिस्तान ने अब ही तक पकिस्तान का जो अभी जब से ये एरान को इस्राइल का हुआ ह पकिस्तान ने रूट ही चेंज कर लिया कि हुए और व्ल्फुल चेंज कर दिया है और भी दुनिये के फ्राइट से जर्ट है जे में पर आणने चाल रहा जहरो हिए बिलकुफ उलकु उनर ए एक जो पर और टीन वौर शिंड लेकर इर पहुंच गया थे उनिम्हा पनता है अगर कोई देश टेररिस्ट और टेररिस्ट और टेररिस्ट और अर्गनाइज़ेशन को हवा देगा प्रोवोकेशन देगा तो आतरनिय प्रधान मंत्री उससे नफरत करना भी बहुत अच्छे से जानते हैं अमेरिका एक तरफ तो कहता है कि हम फलस्तिनियों के और एरान को हम कहते हैं तहमल का मुझारा करें दूसरी तरफ इसराहिल को वो साइरन दे रहे हैं दूसरी तरफ इसराहिल की तरफ वो बैरी जहास बेज रहे हैं और अपना असलाफ राम कर रहे हैं इंडिया वहां से उठा करेंगी टेर्रिजम एक्टिविटीज का शुरुवात किस ने किया था हमास और फलस्तीन ने किया था बाद में समर्थन हमास और फलस्तीन को किस ने दिया इरान ने दिया तो मुझे ऐसा लगता है कि एरान और फलस्तीन को जाकर के इसराइल के नेतिनिया हुची से माफी जिसके बाद से दूसरों पूरे Middle East में एक बड़ा हलचन मज़ गया है जहाँ पर लगातार इसराइल इरान को धंगी दे रहा है और कह रहा है कि अब इरान के काफी सारे strategic assets पर वार किया जाएंगे और उन्हें नस्ट कर दिया जाएगा और इसके सासत इरान के जितने वी political regime है उनका तक्ता पलेट भी किया जाएगा और इस चीज़ को ले करके अब भारत भी काफी अदा खौशिस हो गया है और अपनी presence बड़ा रहा है इरान में जिसके बाद से पाकिस्तान काफी अदा परिशान है और पाकिस्तान अब कह रहा है कि अब भारत इसराइल और अमेरिका के साथ मिल करके इरान का खात्मा करने जा रहा है क्योंकि इरान ही एक ऐसा देश है जो मिडिल इस्ट में आशान्ति फैला रहा है और टेर्रिस्ट को सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है तो चलिए इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रियाक्शन देखते हैं अगर आपक अगर ये है कि इस वक्योंकि वार एसकेलेट कर रही है आप जानते हैं और जाहर है कि ऐसी सिट्वेशन में तमाम कंट्रीज जो तयार होते हैं तो जो इंडिया है उसका नेवल वार शिप एक एरान पोर्ट पर डॉक किया गई ये कहा जा रहा है और उसकी खबर ये बताई देखें इसमें ये बात कही जा रही है कि क्या ये जो है ये इस वज़ा से है क्योंकि जो जंग है ये एक स्ट्रीडिजिक डेप्थ है इंडिया की भारत की तरफ से ये जो एक नेवल वार शिप सिर्फ एक नहीं बलके दो तीन है अगर हम उसकी उसमें जाएं तो हमें पता इसे टाइमिंग में ये खबर नजर आती है कि जब आप जानते हैं कि वार की स्ट्वेशन है अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जो एरान है उसने मदद तलब की है वो हैल्प चाहता है इंडिया कि ये इरान इस वक्त मदद मांग रहा है भारत से तो देखें अगर हम देख में उसमें जो एक मैप ता उसमें इंडिया की कंट्रीज भी जिसमें उन्होंने का ब्लैसिंग जो था जिसकी ओपर उसमें इंडिया भी शामिल था और फिर वो तो मदद मांगने की उनको जुरूरत ही नहीं है बलके ये जब हासन नसर ला का कतल हुआ तो उसके फॉरण ब में है कि ऐसे किसी भी बड़े एसकेलेशन में दुनिया की उसको देखा जाएगा कुछ कंट्रीज देख रहे होंगे उसकी तरफ इस लिए नेवाल शिर्ट जो साही है भी किलाश किये हो लग लग इस ताम इंडिया इतना है कि वो चुका है कि इरान वालो तुमारी मारने क अधिया है इतना है खिर्ट इस लिए पर इस और जाएगा कि आप दो दोगे रहे हैं और देखना किस तरह तो तोड़ अभला करने को अधिया है कि अपको पता है दून्यों को भी पता है इस्राइल ने लेकर चले कि आप सब्सक्राइब करें इस्राइल को पता है कि आप सब्सक्राइब करें यूजर आप सब्सक्राइब करें इस्राइल कि द Siber दो तो मेरे ख्यार से इंडिया मुझे जो लगता है अबनों से तर्वाइब को दिखाए अगर हैल्पी की तो चौरी छुपे तो चौरी छुपे तर्वाइब कैसा सरया हुआ जितना मुझे लग रहा है क्याना से प्रादे निबस जो कि वो ने भी है बना हुआ इंडिया बना बोई अब सब फात्रवाद का रहा है जो जो जोंच क्यों कि वारूँ है अगर्श आपको यह मैंसब रियक्सन का वीडियो का ऐसा लगा अपने थौट को नीचे वीडियो के कॉमेंट में जरूर बताइएगा वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा चैनल पिना हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर कर दो, कर दो